नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे प्रिंट करते हैं और उसके साथ ही Page Setup का सारे ऑप्शंस को यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगा और आप कैसे प्रिंट करेंगे उसका पूरा प्रोसेस step by step आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने Microsoft Word में कुछ पैराग्राफ को टाइप करके रखा है। मैं यहाँ पे इन पैराग्राफ को ही प्रिंट करूँगा। तो मैं यहाँ पे पेज को थोड़ा छोटा कर लूँगा, यहाँ पे माइनस में क्लिक करके। दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे डॉक्यूमेंट में एक पैराग्राफ जो है वो दूसरे पेज में आया है। अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होता है कि आपका एक पैराग्राफ जो है वो दूसरे पेज में आ चुका है तो उस पैराग्राफ को आप पहले पेज में ही सेट कर सकते हो मार्जिन को घटा के। तो दोस्तों, मार्जिन को कम करने के लिए आपको सबसे पहले जाना होगा पेज लेआउट टैब में। यहाँ से देखिए पेज लेआउट टैब में मार्जिन नाम का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे Page Setup ग्रुप में यहाँ पे देखिए मार्जिन नाम का एक ऑप्शन है, जहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मार्जिन का बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल मार्जिन जो है वो यहाँ पे सिलेक्टेड है। दूसरा जो है ये नैरो मार्जिन, इसको अगर आप यहाँ पे चूज करते हैं तो टॉप, लेफ्ट, राइट और बटम से मार्जिन थोड़ा थोड़ा करके कम हो जाएगा। जस्ट मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा, सिलेक्ट करने के साथ यहाँ पे देखिए अप्लाई हो चुका है और मेरा जो वो पैराग्राफ था वो मेरा यहाँ पे देखिए फर्स्ट पेज में ही एडजस्ट हो चुका है। आप इसी प्रोसेस को फॉलो करके अपने मार्जिन को कम कर सकते हैं, या फिर आप अपने पेज मार्जिन को मार्जिन ऑप्शन से एकदम नीचे की तरफ यहाँ पे देखिए कस्टम मार्जिन नाम का एक ऑप्शन मिलेगा, कस्टम मार्जिन। यहाँ पे आप क्लिक करके यहाँ से भी देखिए यहाँ पे चारों ऑप्शन है, टॉप, बटम, लेफ्ट, राइट। यहाँ से आप अपने मार्जिन को कम करके भी अप्लाई कर सकते हो। जस्ट इन बॉक्सेस में आपको मार्जिन के साइज लिखना है और एक बार ओके में आके आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही आपका पेज मार्जिन जो है वो यहाँ पे सेट हो जाएगा। और अगर आपको पेज मार्जिन को नॉर्मल करना है तो फिर से आपको मार्जिन में जाना पड़ेगा और यहाँ से क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे नॉर्मल को चूज़ कर देंगे। जस्ट एक बार नॉर्मल में क्लिक करेंगे, करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मार्जिन जो है वो यहाँ पे नॉर्मल हो चुका है। दोस्तों, अब मैं आपको यहाँ पे कैसे प्रिंट करते हैं उसका प्रोसेस दिखाऊंगा। तो इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा फाइल मेनू में। फाइल में जाएंगे, फाइल में जाने के बाद यहाँ पे देखिए प्रिंट नाम का एक ऑप्शन आपको मिलेगा। जस्ट आपको एक बार प्रिंट में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे राइट साइड में आप देख सकते हो आपका प्रिंट कैसा आएगा उसका प्रीव्यू, मतलब कि print preview आपको यहाँ पे दिखाएगा। नीचे की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हो आपका कितना पेज प्रिंट होगा वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। और यहाँ से आप नेक्स्ट पेज में क्लिक करके नेक्स्ट पेज और प्रीवियस में क्लिक करके प्रीवियस पेज, मतलब कि पेज को मूव कर सकते हो। तो जैसा प्रिंट आएगा वो आप यहाँ पे देख के चेक कर सकते हो।
अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पे प्रिंटिंग के बाकी ऑप्शंस के बारे में यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। सबसे पहला जो है प्रिंटर, यहाँ पे आप क्लिक करके अपना जो प्रिंटर है उसको आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो, जिस प्रिंटर से आप प्रिंट करना चाहते हो। जो भी प्रिंटर आपके कंप्यूटर से कनेक्ट होगा उसका नाम आपको यहाँ पे दिखाएगा, उस प्रिंटर को आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। तो ये हो गया आपका प्रिंटर सिलेक्शन। उसके बाद मैं बाकी इन नीचे के ऑप्शंस को आपको यहाँ पे वन बाई वन दिखाऊंगा जो कि Page Setup के अंडर आता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो ऑप्शन है प्रिंट ऑल पेज, मतलब कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। सबसे पहला जो ऑप्शन है यहाँ से आपको चूज़ कर लेना है कि आप अपने डॉक्यूमेंट में सारे पेज को अगर प्रिंट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे प्रिंट ऑल पेज को चूज़ करना है, ठीक है। दूसरा एक ऑप्शन है यहाँ पे देखिए प्रिंट सिलेक्शन, इसको मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा। इसके लिए आपको अपने डॉक्यूमेंट में कुछ पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेना है, मतलब कि आप जितना सिलेक्ट करेंगे उतना ही प्रिंट आपका यहाँ पे आ जाएगा। मैंने यहाँ पे इन टेक्स्ट को सिलेक्ट कर दिया है। अगर मैं फाइल में जाके, फाइल में जाने के बाद प्रिंट में जाके क्लिक करता हूँ और यहाँ से सेटिंग के अंदर से मैं यहाँ पे अगर प्रिंट सिलेक्शन, जस्ट यहाँ से प्रिंट सिलेक्शन को चूज़ करता हूँ, चूज़ करने के साथ मतलब जब मैं प्रिंट करूँगा तो सिर्फ सिलेक्टेड जो एरिया है वो ही प्रिंट होगा। तो आप यहाँ पे अपने ज़रूरत के अनुसार प्रिंट सिलेक्शन को भी यूज़ कर सकते हैं। तीसरा जो ऑप्शन है यहाँ पे प्रिंट करंट पेज, मतलब कि आप अगर किसी भी पेज में क्लिक किए हुए हैं, मतलब कि उस पेज में आपका कर्सर सेट है, तो आप यहाँ पे करंट पेज को चूज़ करके भी प्रिंट कर सकते हो। तो सिर्फ वही पेज आपका जो है वो यहाँ पे प्रिंट होगा। मैं यहाँ पे बैक करके मान लीजिए मेरा जो दो नंबर पेज है यहाँ पे मैंने कर्सर को सेट किया है। तो अगर आप मैं प्रिंट में जाता हूँ, प्रिंट में जाने के बाद अगर मैं यहाँ पे जस्ट करंट पेज को चूज़ करता हूँ तो चूज़ करने के साथ मेरा जो सेकंड पेज है वही सिर्फ यहाँ पे प्रिंट होगा। मतलब कि आप यहाँ पे किसी भी पेज में क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट से वही पेज को करंट पेज चूज़ करके प्रिंट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको लास्ट एक ऑप्शन मिलेगा, वो है कस्टम प्रिंट का। नीचे की तरफ यहाँ पे देखिए कस्टम प्रिंट नाम का एक ऑप्शन है, ये भी आप चूज़ कर सकते हो। कस्टम प्रिंट का मतलब होता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट में मल्टीपल पेज को प्रिंट कर सकते हो। मतलब कि मान लीजिए आपको अगर पेज नंबर वन, थ्री या फिर सेवन को प्रिंट करना है तो आप यहाँ पे वन कॉमा थ्री कॉमा सेवन आप यहाँ पे लिख के उनको भी अपने डॉक्यूमेंट से प्रिंट कर सकते हो। या फिर आपको अगर अपने डॉक्यूमेंट से पेज नंबर दो से पाँच तक प्रिंट करना है तो आप यहाँ पे टू हाइफन फाइव को भी लिख के कस्टम प्रिंट कर सकते हो। मतलब कि पेज नंबर टू से फाइव तक ही प्रिंट होगा। तो दोस्तों ये हो गया फर्स्ट ऑप्शन। अब मैं आपको यहाँ पे नीचे वाला ऑप्शन को दिखाऊंगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है जहाँ पे लिखा हुआ है प्रिंट वन साइडेड।
यहाँ पे आप क्लिक करके प्रिंट बोथ साइडेड भी कर सकते हो। नीचे की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हो manually print on both sides यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको भी चूज करके आप बोथ साइड प्रिंट कर सकते हो। दोस्तों फिर नीचे की तरफ यहाँ पे कोलेटेड और अनकोलेटेड दो ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। कोलेटेड अगर आप यहाँ पे चूज करते हैं, कोलेटेड चूज करने का मतलब है अगर आपके डॉक्यूमेंट में तीन पेज है और उसको आप प्रिंट देते हैं तो फर्स्ट सेट में वन टू थ्री, सेकंड सेट में वन टू थ्री और थर्ड सेट में वन टू थ्री करके प्रिंट होगा। मतलब कि वन बाई वन तीन सेट यहाँ पे रेडी हो जाएगा। और अगर आप अनकोलेटेड को चूज करते हैं, जो फर्स्ट पेज है वो पहले तीन बार प्रिंट होंगे, उसके बाद दूसरा पेज तीन बार और उसके बाद तीसरा पेज तीन बार आपका प्रिंट होगा। तो दोस्तों आप अपने ज़रूरत के अनुसार किसी भी ऑप्शन को आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। फिर मैं आऊँगा यहाँ पे ओरिएंटेशन के ऊपर। पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन डिफ़ॉल्ट चूज़ है। यहाँ पे देखिए ओरिएंटेशन, पेज ओरिएंटेशन बेसिकली दो टाइप के होते हैं, एक है पोर्ट्रेट और दूसरा है लैंडस्केप। आप यहाँ से अपने हिसाब से पोर्ट्रेट या फिर लैंडस्केप को चूज कर सकते हो। तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन ही सिलेक्ट है। मैं यहाँ पर अगर लैंडस्केप को चूज करूंगा, लैंडस्केप करने के साथ ही यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो पेज है वो यहाँ पे लैंडस्केप हो जाएगा। आप अपने हिसाब से पोर्ट्रेट या फिर लैंडस्केप किसी भी ओरिएंटेशन को चूज कर सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो दोस्तों आप अगर पेज ओरिएंटेशन को लैंडस्केप चूज करते हो तो आपका जितना भी पेज है वो सारे पेज यहाँ पे लैंडस्केप हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे फिर से ओरिएंटेशन को पोर्ट्रेट कर दूंगा। जस्ट पोर्ट्रेट पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए ओरिएंटेशन जो है वो यहाँ पे पोर्ट्रेट हो चुका है। फिर यहाँ पे मैं नीचे की तरफ यहाँ पे आपको पेपर साइज, मतलब कि आप यहाँ से अपने हिसाब से पेपर साइज को चूज कर सकते हो। दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत सारे पेपर साइज़ मिलेंगे, आप अपने हिसाब से किसी भी पेपर साइज़ को यहाँ पे चूज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे ए फोर साइज़ को अप्लाई कर दूंगा। सिलेक्ट करने के साथ ही पेपर साइज़ जो है वो यहाँ पे ए फोर सेट हो चुका है। नीचे की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हो मार्जिन, मतलब कि आप यहाँ पे देख सकते हो नॉर्मल मार्जिन सिलेक्ट है, मैंने मार्जिन को चेंज किया था। आप यहाँ से किसी भी मार्जिन को अप्लाई कर सकते हो जो मार्जिन आपको ज़रूरत हो। मैं यहाँ पे आपको मार्जिन को थोड़ा छोटा करके दिखाऊंगा। जस्ट यहाँ से मैं नैरो मार्जिन को चूज़ कर दूंगा। जस्ट क्लिक करने के साथ ही वो मार्जिन यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे मार्जिन को नॉर्मल करना है, फिर से आपको मार्जिन में जाना होगा और यहाँ से नॉर्मल में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही मार्जिन देखिए यहाँ पे नॉर्मल हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको जितने भी ऑप्शंस दिखाए, ये सारे ऑप्शन आपको Page Setup, मतलब कि नीचे के इस बटन में अगर आप क्लिक करेंगे Page Setup में, तो आपको यहाँ पे भी मिल जाएगा। जैसे कि ऊपर की तरफ आप यहाँ पे देख सकते हो सारे मार्जिन, नीचे की तरफ यहाँ पे ओरिएंटेशन, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप। अगर आपको पेपर साइज चेंज करना है तो आप यहाँ पे ऊपर की तरफ देखिए पेपर नाम का एक टैब है, यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे देखिए पेपर ऑप्शन है, पेपर साइज, जस्ट यहाँ पे क्लिक करके भी पेपर साइज को आप चेंज कर सकते हो।
जस्ट अपने हिसाब से आपको यहाँ पे चूज़ करना है और एक बार ओके में आके क्लिक कर देना है। अब मैं आपको प्रिंटिंग का सबसे ज़रूरी ऑप्शन कॉपीज़, मतलब कि कितना कॉपी आपको प्रिंट चाहिए, इसको मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखिए दो एरो साइन है, एक अप एक डाउन। अप में क्लिक करके आप कॉपीज़ को बढ़ा सकते हैं और डाउन में क्लिक करके आप इसको घटा सकते हैं। अपने हिसाब से आप यहाँ पे मैनुअली टाइप करके भी कितना कॉपी आप प्रिंट करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं। लिखने के बाद जस्ट एक बार प्रिंट में आके एक बार आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही जितना कॉपी आप यहाँ पे लिखेंगे उतना कॉपी आपका यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप Microsoft Word में इजीली प्रिंट कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.